जैसे कि आज हम आपको मेडिकेटेड टूथपेस्ट के बारे में बताएँगे। इस टूथपेस्ट का यूज़ क्या होता है, इसमें क्या साल्ट पाया जाता है, इसका उपयोग कहाँ पर किया जाता है, टूथपेस्ट ये काम क्या करता है, यानी हमारे दांत में क्या दिक्कत, क्या परेशानी रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा ये एडवाइस किया जाता है। या फिर हम हमें क्या दिक्कत, क्या परेशानी हमारे दांत में रहता है, तब हम इसे खुद से भी ले सकते हैं। इसका उपयोग क्या होता है, इसे एक दिन में कितनी बार उपयोग किया जाता है, इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। चलिए सबसे पहले जान लेते हैं इसमें साल्ट क्या क्या होता है। इसमें पहला साल्ट हमारा होता है पोटेशियम नाइट्रेट, और जो इसमें हमारा अगला साल्ट है वो है सोडियम मोनोफ्लोरोफॉस्फेट पाया जाता है, और इसके अलावा ट्राइक्लोसन भी होता है। ये सारे इसके मेन कंपोजिशन होता है जो हमने आपको बताया है। इन सभी से ये जेल या पेस्ट बनाया गया है जिसे आप बोल सकते हैं। इसका उपयोग जो होता है दांतों के मसूड़ों के लिए। इसका जो सबसे बड़ा फायदा है आपके दांतों के लिए और आपके मसूड़ों के लिए। जैसे कि जब किसी के दांतों में सड़न शुरू हो जाता है, एक प्रकार से हम कह सकते हैं दांतों के बीच में जब सड़न शुरू हो, हो जाता है, तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये एडवाइस किया जाता है। या फिर आपके गम में या फिर आपके मसूड़ों में किसी प्रकार का कोई बीमारी है, तब भी डॉक्टर के द्वारा उस समस्या में ये एडवाइस किया जाता है। और जैसे कि जो दांत के मसूड़े होते हैं उसमें ये अच्छा काम करता है। और जैसे कि अगर आप कोई ठंडी चीज़ खाते हैं तो उसकी वजह से आपके दांतों में बहुत ज़्यादा झंझनाहट सा होने लगता है, तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये एडवाइस किया जाता है। यानी एक प्रकार से हम कह सकते हैं जब दांतों में झंझनाहट की समस्या रहता है तब डॉक्टर के द्वारा ये एडवाइस किया जाता है। जो आपके दांतों में झंझनाहट की प्रॉब्लम रहता है वो ठीक हो जाता है इससे। और जैसे कि यदि आप कोई गर्म चीज़ खाते हैं तो वो भी आपके दांतों में लगता है, तो एक प्रकार से हम कह कह सकते हैं ये सेंसिटिविटी के लिए काफ़ी अच्छा है। जैसे कि अगर किसी के दांतों में बैक्टीरिया लग जाते हैं, यानी एक प्रकार से हम कह सकते हैं जब किसी के दांत में बैक्टीरिया लग जाते हैं उसकी वजह से दांतों में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है, काफ़ी ज़्यादा दांत में दिक्कत होता है, तब डॉक्टर के द्वारा ये एडवाइस किया जाता है। और जैसे कि जब बैक्टीरिया आपके दांत में लग जाते हैं तो आपके दांतों में पीलापन पड़ जाता है, तब काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होने लगता है, आपके मसूड़ों में दर्द होने लगता है, आपके दांतों के बीच में दर्द होने लगता है, और जैसे कि आपके दांतों में से ब्लड आने लगता है, तब उस समस्या में ये डॉक्टर एडवाइस करते हैं। और जैसे कि जब आप ठंडा या गर्म कोई भी खाते हैं या फिर पीते हैं तो आपके दांत में ये जाके लगता है और काफ़ी ज़्यादा झंझनाहट होने लगता है आपके दांतों के बीच में, या फिर हम कह सकते हैं दांतों में दर्द होने लगता है, तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये एडवाइस किया जाता है। जब किसी के दांत में जिंजीविटिस नामक का एक बीमारी है जब हो जाता है तब उस समस्या में डॉक्टर ये एडवाइस करते हैं। चलिए अब जान लेते हैं जिंजीविटिस समस्या क्या होता है। जिंजीविटिस को सामान्य भाषा में मसूड़ों में सूजन आ जाना, जैसे कि ये बैक्टीरिया के कारण होता है। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये एडवाइस किया जाता है। और जैसे कि जब किसी के दांत में पायरिया की समस्या हो जाती है, जैसे कि ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण पायरिया होता है। जब किसी के दांत में पायरिया की समस्या हो जाता है, तब भी डॉक्टर के द्वारा ये काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है। ये पायरिया की समस्या को ठीक करता है। जब किसी के दांत में पायरिया की समस्या हो जाती है तो उसमें क्या होता है, मसूड़े धीरे धीरे करके दांत छोड़ने लगते हैं। उसकी वजह से आपके जो मसूड़े हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है, उससे कभी कभी ब्लड भी निकलने लगता है, या फिर आप खाना खाते हैं या फिर पानी पीते हैं तो वो सीधा आपके मसूड़ों में जाके लगता है, वहाँ पर झनझनाहट की समस्या होती है। ये सारी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये एडवाइस किया जाता है। ये काफ़ी अच्छा होता है, इन सारी प्रॉब्लम को ये ठीक कर देता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं इसे यूज कैसे करना होता है। जैसे कि आप सुबह के टाइम ब्रश करते हैं या फिर रात के टाइम ब्रश करते हैं, तो आपको अगर ये सारी समस्या है तो आप दिन में दो बार आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप मॉर्निंग टाइम ब्रश करते हैं और शाम के टाइम ब्रश करते हैं तो दिन में दो बार ये आप जैसे ब्रश करते हैं उसी तरह से ये भी करना होता है। और जैसे कि जब आप ब्रश करें उसके 30 मिनट तक आप कोई भी चीज़ ना खाएं। और जैसे कि अगर किसी के दांतों में या फिर मसूड़ों में तकलीफ़ ज़्यादा है तब आप ये जेल या टूथपेस्ट आप अपनी उंगली में ले लें, उसे अपने हल्के हल्के हाथों से दांतों के बीच में जैसे आप ब्रश करते हैं उसी तरह अपनी उंगलियों से आपको करना होता है। जैसे कि ये जेल मेल और फीमेल दोनों लोग यूज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके दांत में कोई दिक्कत, कोई परेशानी है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करें। उस।